जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे आप सभी? आज मैं PREETI SINGH आप सभी के सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। यह कविता मैंने जब सन 2021 में अपनी UPSC की तैयारी की थी, एमए करने के बाद, तब लिखी थी। तब क्यों लिखी थी? क्योंकि कई बार डियर फ्रेंड्स क्या होता है कि काफ़ी डिप्रेशन हो जाता है और कोई समझने वाला नहीं होता। तो सुनिएगा, आप सभी कनेक्ट कर पाएंगे। कविता का जो हमारा शीर्षक है वो है मैं जानती हूँ। तो शुरू करते हैं। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है, तब जाकर इस ज़मीन पर पैर जमाया है। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है। जो सपने लोग रातों में देखा करते थे, जो सपने लोग रातों में देखा करते थे, वो मैंने दिन में करके दिखाया है। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है। आज जो मैं उजालों में हूँ, आज जो मैं उजालों में हूँ, क्योंकि मेरी जंग अंधेरों से थी। आज जो मैं उजालों में हूँ, क्योंकि मेरी जंग अंधेरों से थी। आज जो मैं सूरज हूँ, क्योंकि मेरी जंग रातों से थी। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है। आज जो मैं गुलाब हूँ, आज जो मैं गुलाब हूँ, क्योंकि कांटों में रहकर मैंने जीवन को संवारा है। मैं जानती हूँ मैंने कई रातों को दिन बनाया है। आज जो मैं यूं आसमान में उड़ रही हूँ, आज मैं जो यूं आसमान में उड़ रही हूँ, इससे पहले मैं बेखौफ आंधियों से टकराई हूँ। ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ मैंने न जाने कितनी रातों को, कितनी रातों को दिन बनाया है। शुक्रिया डियर फ्रेंड्स, I hope आपको ये कविता अच्छी लगी होगी और कविता की कोई भी लाइन आपको आपके दिल को छू गई हो तो सभी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे और सभी कनेक्ट कर पाएंगे। जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो UPSC की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो स्टेट लेवल PCS की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो SSC की तैयारी कर रहे हैं, वो सभी इस पोएम से कनेक्ट कर पाएंगे। क्योंकि हम सभी इतनी मेहनत करते हैं कि भाई सबका ड्रीम होता है, कोई चाहता है कि आईएएस बन जाए, कोई चाहता है पीसीएस बन जाए, कोई चाहता है कि भाई आ, मतलब स्टेट लेवल पीसीएस में किसी का सपना होता है कि भाई डीएसपी बन जाए। तो सबके अपने अपने ड्रीम होते हैं और वो उसे पाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। ये मैं जानती हूँ कि आप लोग भी कई रात आपकी ऐसी होती होंगी कि आप पढ़ते पढ़ते गुजार देते हैं और जब सुबह होती है तो घर वाले आते हैं, देखते हैं और वो सोचते हैं कि बच्चा अभी उठा है, पढ़ाई कर रहा है, पाँच बजे उठा होगा, तो सब चाय लेकर आते हैं, या मम्मी या पापा या बहन या भाई जो भी उठ जाता है कि बेटा चाय पी लो। तो तब हम कहते हैं कि भाई नहीं, हमें चाय नहीं पीनी है, अभी हमें नींद आ रही है। तो उनका जवाब क्वेश्चन होता है कि क्या आप पूरी रात नहीं सोए? तो हम सबका आंसर क्या होता है कि नहीं, हमें अपने जो हमारा टारगेट है, जो हमारा लक्ष्य है, उसके लिए हम इतने आतुर होते हैं, इतना हम उसे पाने की हमें चाह होती है, तो कई बार हम कई रातें जाग कर ही काट देते हैं, अपने पढ़ाई करते करते काट देते हैं।
ये सिर्फ वही समझ सकता है जो तैयारी करता है, जिसने ये स्ट्रगल देखा है और जो अभी भी अपनी सरकारी नौकरी पाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है और इस तैयारी को ये सोचता है कि भाई दिलो जान से की जाए और फटाफट से सिलेक्शन लिया जाए ताकि वो अपनी ज़िंदगी को जी पाए, थोड़े से जो लम्हे हैं वो जी पाए, क्योंकि वो तब जिएगा जब उसके पास नौकरी होगी, उसके पास पैसा होगा, क्योंकि अगर नौकरी नहीं है, अगर पैसा नहीं है तो वो अपनी लाइफ को जी नहीं सकता है। तो आप सभी को अगर पोयम अच्छी लगी, अगर आप सभी इस पोयम से कनेक्ट कर पाएंगे तो सभी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और अगर अपने channel E P S by Preeti Singh को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सभी मेरे डियर फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आगे भी ऐसी कोशिश की जाएगी। अगर आप इस वीडियो को प्यार देते हैं, इस कविता को प्यार देते हैं, आगे भी मैं ऐसी ही कविता लिखने का प्रयास करूंगी ताकि आप भी इस कविता से कनेक्ट कर पाए। तो शुक्रिया, मिलते हैं आपको किसी और कविता के साथ। धन्यवाद।